तो दोस्तों, तमिल सिनेमा के जाने माने और ब्लॉकबस्टर सुपरस्टार Thalapathy Vijay की फिल्म Master का तो सभी हिंदी में काफ़ी बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ये फिल्म हिंदी में रिलीज होने वाली Thalapathy Vijay की अब तक की सबसे बड़ी फिल्म होगी, जिसे कि लगभग 2000 स्क्रीन पर हिंदी में रिलीज किया जाएगा। और हिंदी में रिलीज होते ही दोस्तों ये फिल्म बॉक्स ऑफिस पर कई सारे रिकॉर्ड बना देगी। तो आज के इस वीडियो में दोस्तों हम आपको बताने वाले हैं Thalapathy Vijay की फिल्म Master के बजट के बारे में, हिंदी में ये फिल्म कितनी स्क्रीन पर रिलीज होगी और वर्ल्ड वाइड बॉक्स ऑफिस पर इस फिल्म को कितनी स्क्रीन मिलने वाली है, और साथ ही साथ जानने वाले हैं कि इस फिल्म ने अपने रिलीज से पहले कितने करोड़ की कमाई कर ली है। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा अगर आप भी Thalapathy Vijay की फिल्म Master का इंतजार बेसब्री से कर रहे हैं तो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। तो दोस्तों, लोकेश कनगराज के डायरेक्शन में बनने वाली एक्शन थ्रिलर फिल्म है Master, जिसके लीड में दोस्तों आपको Thalapathy Vijay और vijay sethupathi जैसे टैलेंटेड एक्टर्स नजर आने वाले हैं। वहीं दोस्तों इस फिल्म में उनका साथ दिया है मालविका मोहनन ने। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म का टीजर अभी कुछ दिनों पहले ही रिलीज किया गया था, जिसके टीजर ने कई सारे रिकॉर्ड बना दिए और इंडियन सिनेमा में सबसे ज्यादा लाइक किए जाने वाला टीजर बन गया। अब दोस्तों इस फिल्म के ट्रेलर को लेकर कई सारी न्यूज निकल कर आ रही है। कोई बोल रहा है दोस्तों कि इस फिल्म का ट्रेलर आने वाला है, तो कोई बोल रहा है कि नहीं आने वाला है। लेकिन दोस्तों फिलहाल में इस फिल्म का जिस तरह का बज़ बना हुआ है उस हिसाब से इस फिल्म का ट्रेलर ना आए तो भी ये फिल्म इंडियन बॉक्स ऑफिस पर ब्लॉकबस्टर जरूर हो जाएगी। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को बनाने में 120 करोड़ रुपए खर्च किए गए, जिसमें लगभग 55 करोड़ रुपए फीस तो Thalapathy Vijay ने इस फिल्म में काम करने के लिए है। वहीं vijay sethupathi ने इस फिल्म में काम करने के लिए 12 करोड़ रुपए लिए हैं। इसी तरह दोस्तों इस फिल्म की जो टोटल स्टार कास्ट की फीस है वो लगभग 80 करोड़ रुपए हो जाती है और बाकी इस फिल्म को बनाने में 40 करोड़ रुपए लगे हैं। ऐसे में दोस्तों इस फिल्म का टोटल बजट हो जाता है 120 करोड़ रुपए का। वहीं अगर बात करें हम लोग यहाँ पर इस फिल्म की रिकवरी की, तो दोस्तों मात्र 120 करोड़ रुपए के बजट से बनने वाली Thalapathy Vijay की इस फिल्म ने इंडियन बॉक्स ऑफिस पर अपनी रिलीज से पहले ही 230 करोड़ रुपए की कमाई कर ली है। जी हाँ दोस्तों, आप सभी को बताते चलें कि इस फिल्म के डिजिटल राइट्स और सैटेलाइट राइट्स को काफी बड़े दामों पर सन टीवी और अमेजॉन प्राइम ने खरीदा है। वहीं इस फिल्म के जो थिएट्रिकल राइट्स है वो भी काफी बड़े दामों पर बिके हैं। इस फिल्म के सैटेलाइट राइट्स को खरीदा है सन टीवी ने, जिसने इस फिल्म के लिए 32 करोड़ रुपए दिए हैं। वहीं इस फिल्म के जो डिजिटल राइट्स है वो खरीदे हैं अमेजॉन प्राइम ने, जिसने कि इस फिल्म को 22 करोड़ रुपए की प्राइस में खरीदा है, जो कि दोस्तों अमेजॉन प्राइम पर खरीदी गई अब तक की सबसे बड़ी तमिल फिल्म है। इसके अलावा दोस्तों इस फिल्म के USA, Canada, Sri Lanka, Thailand, Singapore और मलेशिया जैसी कंट्रीज के जो राइट्स है वो भी काफी बड़े दामों पर बिके हैं, जो कि बिके हैं लगभग 40 करोड़ रुपए में।
ऐसे में दोस्तों इस फिल्म के सिर्फ डिजिटल और सैटेलाइट राइट्स ही लगभग 100 करोड़ रुपए से ज्यादा के प्राइस में बिक चुके थे। वहीं इस फिल्म के जो थिएटर राइट्स है वो बिके हैं 130 करोड़ रुपए के प्राइस में और इस तरह से दोस्तों इस फिल्म ने अपनी रिलीज से पहले 230 करोड़ रुपए की रिकवरी कर ली है। वहीं अगर बात करें दोस्तों हम लोग यहाँ पर इस फिल्म के एडवांस की, तो दोस्तों ये फिल्म अपने रिलीज से पहले ही लगभग 15 से 16 करोड़ रुपए की एडवांस करने वाली है और बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले ही दिन कई सारे रिकॉर्ड तोड़ने वाली है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को ऑल ओवर इंडिया में लगभग 5000 स्क्रीन मिलेगी, जिसमें यह फिल्म सिर्फ 2000 स्क्रीन पर हिंदी में रिलीज होगी और तमिल इंडियन सिनेमा में यह फिल्म 1200 स्क्रीन पर रिलीज होगी और 700 स्क्रीन पर इस फिल्म को तेलुगु में रिलीज किया जाएगा। बाकी की स्क्रीन दोस्तों इस फिल्म को सिंगल सिनेमा घरों में मिलेगी और मलयालम और कन्नाडा में भी इस फिल्म को कई सारी स्क्रीन मिलने वाली है। ऐसे में यह फिल्म 5000 स्क्रीन पर रिलीज होकर अपने पहले दिन लगभग 80 से 90 करोड़ रुपए की कमाई इंडियन बॉक्स ऑफिस पर कर सकती है। बताते चले दोस्तों आपको कि इस फिल्म को हिंदी बॉक्स ऑफिस पर हिट होने के लिए मात्र 30 करोड़ रुपए चाहिए और जिस तरह का बज़ इस फिल्म का हिंदी बॉक्स ऑफिस पर देखने को मिल रहा है उस हिसाब से यह फिल्म हिंदी बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले, दूसरे और तीसरे ही दिन इतने करोड़ की कमाई कर लेगी और एक हिट फिल्म साबित। आपको क्या लगता है दोस्तों इस फिल्म का बॉक्स ऑफिस पर अपने पहले दिन कितने करोड़ का कलेक्शन होगा? हमें अपनी राय कमेंट करना बिल्कुल ना भूलिएगा। धन्यवाद।